नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ गुरु की सीख नामक कहानी। यह कहानी महान क्रिकेट खिलाड़ियों की सूची में शामिल भारत के भग, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर के बारे में है। क्रिकेट के क्षेत्र में इस धुरंधर बल्लेबाज का एक प्रेरणादायक किस्सा आपके सामने रख रहा हूँ। ये बात उस समय की है जब सचिन तेंदुलकर अपने स्कूल की जूनियर टीम में खेलते थे। एक बार उनके एक बार उनके सर ने उन्हें एक अन्य स्कूल की जूनियर टीम के साथ अभ्यास मैच खेलने के लिए कहा, परंतु सचिन सीनियर टीम के एक मैच को देखने चले गए। शाम को जब सर ने उनसे उनके खेल के बारे में पूछा तो सचिन ने जवाब दिया कि मैं अपना मैच खेलने की बजाय सीनियर खिलाड़ियों के लिए पवेलियन में बैठकर तालियाँ बजा रहा था। यह सुनते ही उनके सर ने उन्हें एक इतना जोरदार तमाचा तमाचा मारा कि सचिन के हाथ का टिफ़िन दस फुट दूर जाकर गिरा। थप्पड़ मारने के बाद सर ने दे, ने देखिए कितने प्रेरणादायक और प्रशंसनीय शब्द कहे। उन्होंने सचिन से कहा, तुम्हें दूसरों के लिए तालियाँ नहीं बजानी, दुनिया तुम्हारे लिए तालियाँ बजाए, तुम्हें क्रिकेट के उस शिखर पर पहुँचना ही है। क्रिकेट के क्षेत्र में सचिन के छोटे कद का बड़ा अंदाज़ा उनकी प्रशंसा में कहे गए इन शब्दों द्वारा लगाया जा सकता है। ब्रायन लारा, जो कि श्रीलंका के क्रिकेटर हैं, सचिन की प्रशंसा में कहा कि अगर क्रिकेट एक धर्म है तो सचिन उसके भगवान हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने कहा था, मैं क्रिकेट के बारे में नहीं जानता, पर फिर भी मैं सचिन को खेलते हुए देखने के लिए क्रिकेट देखता हूँ। इसलिए नहीं कि मुझे उसका खेल पसंद है, बल्कि इसलिए क्योंकि मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर जब वो बैटिंग कर रहे होते हैं तो मेरे देश का उत्पादन प्रोडक्शन पाँच प्रतिशत क्यों गिर जाता है। एक ऑस्ट्रेलियाई प्रशंसक ने तो यहाँ तक कह दिया कि अपराध तब करो जब सचिन बैटिंग कर रहे हों, क्योंकि उस समय भगवान भी उनकी बल्लेबाजी देखने में व्यस्त होते हैं।